अगलो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि हमारा जो लेस्टन है इंगली सब्जेक्ट का और वी हाव सम्थिंग इन आवर माइंड इस लेस्टन को बनाते वक्त हमने कौन-कौन से चीज़ों को इंपलियोट किया है और कौन-कौन चीज़ों के पर फोकस किया है तो first of all हमने इस लेस्टन के अंदर जो है बच्चों के Language and Literacy Development जो के NEP 2020 से लिंक्ड है इस डोमेइन को हमने इंपलियोट किया है objectives of the lesson तो इस lesson के objectives क्या होने वाले है कि बच्चों को कुछ riddles दी गई है तो इन riddles के basis पे बच्चों को shapes और अलग-अलग colors का information देना है उनको अलग-अलग shapes और color remember करवाने है इसी के साथ साथ में riddle solving, puzzle solving बच्चों के skill को हमें develop करना है तो इन objectives को deliver करने के लिए है इन outcomes को deliver करने के लिए हमने अलग-अलग और multiple kind की activities conduct की है इंट्रिड्यूस की है ताकि बच्चों को जो है बच्चे self-learning कर सके और यह activities है सारी के सारी अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अजिसमें बच्चों involvement होता है जिससे के learning easy और simple होती है आप भी आपके student का हाद में यह activities conduct कीजिए, it will help you a lot